अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़बरदस्त ड्रेसेस फॉर विंटर ड्रेसेस। सबसे पहले जी जो मेरे पास ड्रेस है ये है पलच्छी का सूट है, वेलवेट पलच्छी का, और ये ड्रेस है अलकरम का, राउंड नेक है, सीधे स्लिट में हमने लेस के साथ जो है वो पैर की पाइपिंग की हुई है, ये देखें, और ऊपर रख के वेलवेट के ही फ्लावर्स लगाए हुए हैं। ठीक है जी, फ्रंट बैक दामन पे इसके हमने जो है वो गोटा यूज़ किया है, इसकी साइड्स में भी गोटा यूज़ किया, फिटिंग्स में भी मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से। ये देखें, सबसे पहले जी हम देखते हैं इसका दामन। इसके दामन पे हमने जो इसकी बैक साइड है ना वो ब्लू कलर की है, उसका फैब्रिक यूज़ किया है और उसके ऊपर जो है वो क्रॉस में लगाया है गोटा और नीचे उसके हमने लगाई है लेस, लटकन में छोटी छोटी सी लेस लगाई है ताकि ड्रेस जो है वो फॉर्मल हो जाए। ये देखें, और जो बॉर्डर है उसको फुल फैशन पट्टी दे दी है शमोज सिल्क कलर की। ठीक हो गया। अब आपको दिखाती हूँ इसके साइड स्लिट्स। साइड स्लिट्स जो हैं या चाक जो हैं उनमें हमने पाइपिंग की है। पाइपिंग के लिए जो फैब्रिक का कलर यूज़ किया है वो sea green base colour use किया है, ये देखिए इस तरह से। और जो फैब्रिक यूज़ किया है पाइपिंग के लिए वो किया है शमोज सिल्क। फैशन पट्टी भी शमोज सिल्क की है और जो पाइपिंग है वो भी शमोज सिल्क की है। अब आपको दिखाती हूँ इसकी साइड। इसकी साइड में हमने दो इंच का फैब्रिक फिल किया है और ये ट्राउज़र वाला फैब्रिक है और उसके ऊपर गोटे को जो है वो क्रॉस में रख के लगाया है और देन उसको फिक्स कर दिया है। जो साइड में आपने पट्टी ऐड करनी है उसको आपने डबल करके ऐड करना है। एक पट्टी के ऊपर आप गोटे के क्रॉस बनाएंगे और जो दूसरी पट्टी होगी उसको साथ नीचे अटैच करके फिक्स करेंगे। ठीक है जी, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है। बाकी जब मैं एंड में दिखाऊंगी ना इसकी ऑल ओवर लुक तो उसमें ज़्यादा करीब से नज़र आएगा। ये देखें जी, ये इसकी बैक साइड है। ये है जी ब्लू कलर जिसके ऊपर हमने जो है फ्रंट बैक दामन के वो क्रॉस लगाए हैं। ये इसकी बैक साइड है कुछ इस तरह से, ये देखें ऐसे। अब आपको दिखाती हूँ मैं इसके बैक साइड का जो दामन है, ये देखें जी, ये बैक साइड का दामन है, इस पर क्रॉस लगाए हुए हैं, गोटा लगाया हुआ है क्रॉस में। आप चाहें तो एक्स भी बना सकते हैं, आप चाहें तो सिंगल एक साइड पे क्रॉस भी लगा सकते हैं। और लटकन वाली जो लेस इसके साथ अटैच की उसके साथ ड्रेस की लुक जो है वो थोड़ी फॉर्मल फॉर्मल हो गई है। ये इसके स्लीव्स हैं, स्लीव्स के सामने हमने कुछ हैंगिंग्स अटैच करनी है जो भी अवेलेबल नहीं थी, तो वो जब होंगी तो फिर इंशाल्लाह लगेंगी। ये जी स्लीव्स हैं, स्लीव्स के ऊपर गोटे की हमने जो है वो छोटी छोटी लाइंस यूज़ की हैं और सामने इसके हैंगिंग्स लगेंगी। वो अभी अवेलेबल नहीं थी, वो जब लगेंगी तो फिर इंशाल्लाह इंस्टा पे स्टोरी शेयर करूँगी। उसके बाद जी ये इसका ट्राउज़र है, इसके जो ट्राउज़र का पांचा है उसके ऊपर क्रॉस में इसके ऊपर हमने गोटा लगाया है। ये देखें जी, ये इसका पांचा है। साइड लुक कैसे है और जो फ्रंट होगा जब आपने पहना हुआ होगा तो फ्रंट लुक कैसे है, ये देखें ऐसे। ये जो कस्टमर है इन्होंने मेरे वीडियोस में ही देखा था ये डिज़ाइन, तो ये इन्होंने कहा था मेरे ट्राउज़र पे बनाना है, तो हम लोगों ने इसको दोबारा से बनाया है। और ये इसका फ्रंट प्लेन और बैक इलास्टिक है, ये देखें इस तरह से।
अब आपको दिखाऊंगी इसका दुपट्टा। इसके साथ जो दुपट्टा है वो भी वेलवेट पलच्छी में है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें जी, ये ग्रीन से कलर में दुपट्टा है, ग्रीन और जिंक ब्लू का कॉम्बिनेशन है ये जो ड्रेस है ना, और इसमें ब्राउन कलर भी आ रहा है, तो बहुत माशाल्लाह खूबसूरत कलर्स हैं इस ड्रेस के। ये देखें जी, ये इसकी लुक है। ये इसकी साइड में पाइपिंग की हुई है ग्रीन कलर की, और मैं इसके बॉर्डर्स भी दिखाती हूँ, दुपट्टे के बॉर्डर्स भी काफ़ी नाइस हैं। ये देखें जो इसकी लंबाइयाँ हैं ना साइडें, उनमें ग्रीन ग्रीन कलर का बॉर्डर है, उसके साथ जो है वो जिंक ब्लू है, देन ब्राउन है। बहुत ही नाइस कॉम्बिनेशन है। ये ग्रीन है, देन ब्लू है, देन सेंटर में ब्राउन है, देन उसके बाद फिर वही सीक्वेंस है। ये मैं अब आपको दिखाती हूँ इसके बॉर्डर्स। इसके बॉर्डर्स भी बहुत नाइस हैं। ये देखें जी, अब आपको दिखाऊंगी ड्रेस की ऑल ओवर लुक के ड्रेस किस तरह से दिखता है। ये देखें जी, ये नेक आ गई और ये इसके स्लीव्स हैं और ये इसकी साइड है। मैं कैमरे को दूसरी तरह से करके दिखाती हूँ उसकी साइड। ये देखें जी, ये इसकी साइड है और ये गोटे की इसके ऊपर जो है वो पट्टियाँ अटैच की हुई हैं। ये इसका ट्राउज़र है, साइड लुक है ट्राउज़र की, और ये इसकी शॉल है और ये जी ब्यूटीफुल दामन है ड्रेस का। ये मैं करीब करती हूँ कैमरा ताकि आपको क्लियर नज़र आए। ये इसके स्लिट्स हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो ड्रेस है ये है कैमरिक कॉटन का और ये जीन का आर्टिकल है। इसकी नेक में बटन अभी लगने रहते हैं, लेकिन जब मैं ऑल ओवर लुक दिखाऊंगी ना तो उस पर कोई गोटा या बटन्स में अटैच कर दूंगी ताकि आपको प्रॉपर लुक नज़र आए। राउंड नेक है, सीधा स्लिट है और इसकी जो साइड पैनल्स हैं उनमें तीन तीन लूप्स हमने लगाए हैं। एक दो लूप मैरून है और एक ग्रीन है। ये देखें इस तरह से दो लूप मैरून है और एक ग्रीन है। सारे पैनल में इसी तरह से सीक्वेंस है और जो इसका साइड पैनल है उसमें जो है वो पिंटेक्स दिए हुए हैं। मैं आपको थोड़ा सा नीचे करके दिखाती हूँ। ये देखें शोल्डर से स्टार्ट हो रहे हैं, जो पैनल है ना इसमें शोल्डर से सारे पिंटेक्स स्टार्ट हो रहे हैं इस तरह से। ये देखें जहाँ तक उसकी एम्ब्रॉयडरी आ रही है ना वहाँ तक क्रॉस में पिंटेक्स हैं। ठीक हो गया। ये बाकी जो इसके पैनल हैं उसमें तीन तीन लूप्स जैसे मैंने आपको बताया वैसे हैं। फ्रंट बैक दामन के नीचे इसके कटवर्क हैं। फैशन पट्टी जो हमने लगाई है मैरून कलर की लगाई है। और अच्छा जो इसके कटवर्क्स हैं ना उनमें हमने लेस अटैच की है और साथ में लूप्स अटैच किए हैं। कटवर्क में लेस अटैच की हुई है और साथ में लूप्स अटैच किए हुए हैं। ये देखें कुछ इस तरह से इसकी लुक है। ये इसके लूप्स हैं, साइडों पर जो है वो दो मैरून है और एक ग्रीन है और साथ में कटवर्क में साथ साथ लेस आ रही है और नीचे फैशन पट्टी जो है वो मैरून कलर की है। अब आपको दिखाऊंगी इसके साइड स्लिट्स। इसके जो साइड स्लिट्स हैं उनमें भी हमने मैरून कलर की लेस अटैच की है, फैशन पट्टी जो है मैरून कलर की ऐड की है और मैरून हल्का सा डिफरेंस रखा है। जो लेस है ना वो थोड़ी सी डार्क है और जो फैशन पट्टी है वो थोड़ी सी लाइट है ताकि जो कलर कॉम्बिनेशन है ना वो ज़्यादा अच्छा लगे। उसके बाद ये इसकी बैक साइड है। बैक साइड में स्ट्रेट पिंटेक्स आ रहे हैं फुल शर्ट के ऊपर। ये देखें यहाँ से राउंड नेक है और ये सारे के सारे जो हैं वो स्ट्रेट पिंटेक्स आ रहे हैं पूरी शर्ट की बैक के ऊपर। और जो बैक दामन है, बैक दामन के नीचे भी कट वर्क बनाए हुए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से बैक दामन के नीचे कट वर्क है। ये सारे पिंटेक्स हैं और ये जी सारे कट वर्क हैं इस तरह से। और नीचे इसके जो है वो फैशन पट्टी है और ये सारे लूप्स आ रहे हैं। सीक्वेंस तीन तीन का है, हर कट में जो है वो तीन लूप्स हैं।
ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लें आप इसका, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है ये वाला ना, कट वर्क्स वाला और लूप्स वाला। अब आपको दिखाऊंगी मैं इसके स्लीव्स। इसके स्लीव्स में जो है वो चेक बना हुआ है, ये देखें ये चेक है इस तरह से स्लीव्स में। ये देखें सारा जो है वो डबल पिनटेक्स के साथ चेक है, कुछ इस तरह से, ये देखें। और सामने इसके दो लेसेस अटैच की हैं और लेसेस के आगे उसी तरह से लेस है मैरून कलर की और साथ में जो है वो लूप्स हैं। और नीचे जो फैशन पट्टी है वो मैरून कलर की है। अब आपको मैं दिखाऊंगी इसका ट्राउज़र। इसका जो ट्राउज़र है उसकी साइड्स पे एंकर थ्रेड यूज़ किया हुआ है फुल लंबाइयों में। तकरीबन ये जो पट्टी आ रही है ना ये ढाई इंच की है। ये जो पिंटेक्स वाली, सॉरी पिंटेक्स नहीं है, ये एंकर थ्रेड है। ये जो एंकर थ्रेड की पट्टी है ये तकरीबन ढाई से पौने तीन इंच की है ये वाली पट्टी, ठीक है। पैर पैर के फासले पे सारे जो है वो एंकर थ्रेड लगाए हुए हैं। ये देखिए इस तरह से आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा। और बाकी इसकी जो बेल्ट है वो फ्रंट प्लेन और बैक इलास्टिक है, कुछ इस तरह से। ये देखें ये फ्रंट प्लेन है और ये इसकी बैक इलास्टिक है। अब आपको दिखाऊंगी मैं ड्रेस की ऑल ओवर लुक। अब आपको करीब से सही नज़र आएगा कि कैसे कैसे डिज़ाइन है। ये देखें जी, ये इसकी नेक है। ये इसकी नेक पे मैंने गोटा बॉल्स रख दी हैं, बटन्स तो अभी अटैच नहीं हुए। ये इसके स्लीव्स हैं और ये इसका एक्स जो बने हुए हैं सारे के सारे। और ये इसके पैनल में देखें क्रॉस पिंटेक्स आ रहे हैं। ये दुपट्टे की लेस है और ये दुपट्टा है इसका। ये ट्राउज़र के एंकर थ्रेड हैं और जी ये इसका दामन है। अब करीब से दिखाऊंगी दामन। ये देखें शटल लेस के साथ जो है वो लूप्स लगे हुए हैं, ये देखें इस तरह से। और ये इसके साइड स्लिट्स हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, ठीक है जी। ये देखें अब नेक्स्ट हमारे पास जो ड्रेस है ये है क्रिज्मा का, राउंड नेक है, स्लिट है, इसमें बॉल्स लगे हुए हैं, गोल्डन बॉल्स इस तरह से। और इसका जो फ्रंट बैक दामन है उस पर कट वर्क है, ट्राउज़र पे भी कट वर्क है। स्लीव्स तो बहुत ही खूबसूरत है, आपके साथ अभी शेयर करती हूँ। ये देखें ये सारा प्रिंट आ रहा है इसका। और ये देखें जैसे जैसे इसका प्रिंट है ना उसी हिसाब से इसके कट वर्क्स बनाए हैं। ये देखें ये इसका फ्रंट दामन है और नीचे जो हमने बेस रखी है कटवर्क की वो ब्लैक रखी है। ये इसके साइड स्लिट्स हैं, इनमें हमने पाइपिंग की हुई है कुछ इस तरह से। ये देखें फैब्रिक जो यूज़ किया है कटवर्क के नीचे भी और स्लिट्स में भी वो किया है शमो सिल्क। ये इसकी बैक साइड है, इसका बैक साइड का प्रिंट है। अच्छा आर्टिकल है, क्रिज्मा का शॉल है साथ में, खूबसूरत और नाइस आर्टिकल है। जो इसका बैक दामन है, बैक दामन के नीचे भी हमने जो है वो यूज़ किए हैं कटवर्क। उसी तरह से जैसे फ्रंट पे सीक्वेंस रखा है सेम वही सीक्वेंस बैक पे रखा है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है जी। अब मैं आपको दिखाऊंगी इसके स्लीव्स। इसके जो स्लीव्स हैं ना उनमें जो you ring बने हुए हैं ना वो बहुत खूबसूरत और नाइस हैं। अभी आपको दिखाती हूँ मैं स्लीव्स इसके। ये देखें जी, ये इसके स्लीव्स हैं। इसके स्लीव्स का जो बॉर्डर है ना उस बॉर्डर के और स्लीव्स के दरमियान में इसमें you ring बने हुए हैं और वो उनकी शेप इस तरह से है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से उसकी शेप है।
ये देखें जी, ये इस तरह से इसकी शेप है, डबल डबल के सीक्वेंस के साथ ये आ रहे हैं और सामने इसके जो है वो हमने पाइपिंग की भी है और इसकी जो चौड़ाई हमने रखी है ना पट्टी की, वो तकरीबन पॉइंट फाइव इंच से कम है। ठीक है जी, सामने इसके ब्लैक कलर की पाइपिंग है। अब आपको मैं दिखाऊंगी इसका ट्राउज़र। इसका जो ट्राउज़र है वो थोड़ा सा लूज़ फिट में है और इसका जो वांचा है उसके नीचे भी कटवर्क बने हुए हैं। मतलब इसका जो फ्रंट बैक दामन है उसके नीचे कटवर्क है और जो इसका ट्राउज़र है उसके नीचे कटवर्क है, लेकिन जो स्लीव्स हैं उनमें अंदर डिज़ाइनिंग है और सामने से प्लेन है। बाकी जो ट्राउज़र की बेल्ट है वो फ्रंट प्लेन बैक इलास्टिक में है। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब आपको दिखाऊंगी ड्रेस की ऑल ओवर लुक। ये देखें जी, अब करीब से सारे डिज़ाइन नज़र आएंगे और बहुत खूबसूरत लगेंगे। ये देखें जी, ये इसके स्लीव्स हैं, ये इसकी नेक लाइन आपने देख ली। अब आपको दिखाऊंगी इसका ट्राउज़र। शॉल मेरे पास इस वक्त अवेलेबल नहीं थी पड़ी हुई, इस वजह से मैंने नहीं शेयर की, वरना इसकी शॉल बहुत खूबसूरत है, एम्ब्रॉयडर्ड शॉल है इसकी। ठीक है जी, ये इसका दामन है और ये इसके साइड स्लिट्स हैं। इसी के साथ दें इजाज़त, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बच्चों का सबका ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।